ये सोच जो एक विज़न था मुख्यमंत्री जी का, ये आज जब धरातल पर जागरूक हमें दिख रहा है तो बहुत ही खुशी हो रही है। और वाकई में अब लग रहा है कि जो बदलाव हम लोग चाह रहे थे कि खेल खिलाड़ियों के लिए हो, खेल के लिए हो, खेल को प्रोत्साहन मिले, एक सही प्लेटफॉर्म मिले, अपॉर्चुनिटी मिले यहाँ के बच्चों को, वो अपॉर्चुनिटी अब बिहार के बच्चों को निश्चित रूप से मिलेगी। आज जो महिला टीम, भारत की जो टीम यहाँ पर इनॉग्रल मैच खेल रही है, उनके जो कोच हैं वो भी बिहार से हैं और ये बहुत अच्छा लगता है कि वैसे कोच हैं हम लोगों के बीच जिनने ओलंपिक्स तक और वर्ल्ड चैम्पियनशिप तक हॉकी की विमेंस टीम को पहुंचाया है।
जी। जी।
खेल को आगे बढ़ने के लिए, खेल के लिए एक जो मेंटालिटी होती है या जो एक कल्चरल ग्रोथ होता है उसके लिए बहुत ज़रूरत है और वो कल्चरल ग्रोथ तभी मिल पाता है जबकि इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट उस तरीके का हो। अनफॉर्चुनेटली आज से अगर मैं 20 साल पहले की बात करूँ तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर बिहार के पास अवेलेबल नहीं था।
कहते हैं मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। नमस्कार, मेरा नाम स्नेहा गुप्ता है और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Bihar. और बिहार वासियों के लिए आज काफ़ी ऐतिहासिक दिन है क्योंकि बिहार में Rajgir Sports Complex का इनॉग्रेशन मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कर दिया। हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए श्रेयसी सिंह एक खुद भी प्लेयर है, साथ में जमुई से विधायक है। मैम, सबसे पहले कैसा लग रहा है?
बहुत ही खुशी का पल है हम लोगों के बीच में ये जो खेल एकेडमी और जो खेल यूनिवर्सिटी की हम लोग बहुत सालों से चर्चा सुन रहे थे। जब इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ था, मुझे याद है कि हम सब लोग विधानसभा में थे और आज जब ये धरातल पे ये योजना दिख रही है, ये सोच जो एक विज़न था मुख्यमंत्री जी का, ये आज जब धरातल पर जागरूक हमें दिख रहा है तो बहुत ही खुशी हो रही है। और वाकई में अब लग रहा है कि जो बदलाव हम लोग चाह रहे थे कि खेल खिलाड़ियों के लिए हो, खेल के लिए हो, खेल को प्रोत्साहन मिले, एक सही प्लेटफॉर्म मिले, अपॉर्चुनिटी मिले यहाँ के बच्चों को, वो अपॉर्चुनिटी अब बिहार के बच्चों को निश्चित रूप से मिलेगी।
मैम, वुमेन्स हॉकी टीम यहाँ पे आई हुई है, बिहार के लिए पहला काफ़ी ऐतिहासिक आज दिन है। कैसा लगता है एज अ प्लेयर? आपने भी बहुत कुछ देखा होगा, जब ऐसी महिलाएं आगे बढ़ती है एक मन से खुशी।
एक्चुअली बहुत अच्छा लगता है जब खिलाड़ियाँ खिलाड़ी चाहे महिला हो या पुरुष हो, जब खिलाड़ी आगे बढ़ता है तो बहुत अच्छा लगता है। ख़ासतौर से अपने बिहार के लोग जब आगे बढ़ते हैं तो अच्छा लगता है। आज जो महिला टीम, भारत की जो टीम यहाँ पर इनॉग्रल मैच खेल रही है, उनके जो कोच हैं वो भी बिहार से हैं और ये बहुत अच्छा लगता है कि वैसे कोच हैं हम लोगों के बीच जिनने ओलंपिक्स तक और वर्ल्ड चैम्पियनशिप तक हॉकी की विमेंस टीम को पहुंचाया है।
जी। जी।
और डेफिनेटली वो हमेशा मैं देखती रहती हूँ कि वो मार्गदर्शन भी देते हैं बिहार के कोचेज़ को। मैं उम्मीद रखती हूँ कि उनकी मार्गदर्शन में और उन जैसे और जितने बिहार के, बिहार से जुड़े हुए खेल प्रेमी हैं, कोचेज़ हैं या खिलाड़ी हैं, वो सब भी अपना योगदान देंगे कि बिहार में खेल आगे कैसे बढ़े।
इसके साथ मैम एक सवाल मेरा ये भी है कि बिहार के लोग ज़्यादातर आईपीएस, आईएएस रहते हैं, खेल में रुचि तो रखते हैं लेकिन पढ़ाई को ज़्यादा अहमियत देते हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे आप?
आई थिंक देखिए, खेल को आगे बढ़ने के लिए, खेल के लिए एक जो मेंटालिटी होती है या जो एक कल्चरल ग्रोथ होता है उसके लिए बहुत ज़रूरत है और वो कल्चरल ग्रोथ तभी मिल पाता है जबकि इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट उस तरीके का हो।
अनफॉर्चुनेटली आज से अगर मैं 20 साल पहले की बात करूँ तो वो इंफ्रास्ट्रक्चर बिहार के पास अवेलेबल नहीं था। मेरा आज सेवनटीन एंड हाफ इयर्स का करियर हो गया है। मैंने अपने करियर में देखा है किस तरह से अलग अलग खेल को, इनफैक्ट इंक्लूडिंग शूटिंग को, का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है और लोगों को, बच्चों को वो अपॉर्चुनिटी मिल रही है। तो जब वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है, रुचि बढ़ती है और रुचि के साथ साथ स्पोर्ट्स का जो एक प्राइमरी करियर हो, होने का जो आप बात कर रही थी कि प्राइमरी करियर बने वो बच्चों के लिए, उसी तरीके से वो एक्सेप्ट होगा और जो चेंज हम लोग चाह रहे हैं, जो मेंटालिटी चेंज हम लोग चाह रहे हैं, उसी तरीके से आएगी। Thank you.
Thank you so much. तो देखिए, हमारे साथ खास बातचीत करी थी श्रेयसी सिंह। सीधे तौर पे कहा कि बहुत ज़्यादा ज़रूरत है बिहार के लोगों को और बिहार के लोगों की मानसिकता बदलने के लिए, क्योंकि अब खेल में भी आपके पास करियर है। आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।